आशा करता हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे मेरे नाम है सिद्धान तक नहीं हो तरी स्टेडी ग्लोस पर आपका बहुत दोस्वाकत है दोस्तों बहुत मतलब तीन चार लेचेज मैं करूंगा इस आतंक वाद पे देखे पाकिस्तान एक फक्कर देश ये हरकते करवा रह है उनके लोगों से हमको कोई दिक्कत नहीं है लोग खुद परशान है वहां के इतने इंफ्लेशन इतनी महंगाई खुद ही परशान है उपर से टीम भी उनकी नहीं जीतती तेकि यह जो हमला हुआ है यह जो हमला हुआ है यह दिखाता है कि यह लोग कायर है कायरों कि अग क्या हुआ है मैं बता तो क्या हुआ है रियासी में और अभी ओल आइस ऑन रियासी पे भी मैं लेच्चर करूंगा आप चिंता मत करिया है रियासी में शिव खोडी मंदिर लगभग कट्रा से आपको पता है कि अगर आप वैश्णो दिवी दर्शन करने जाएंगे तो आपको सबसे पहले कट्रा जाना पड़ेगा तो स्वी डी के श्रीमाता वैश्णो दिवी कट्रा की स्टेशन हो गया पहले तो जम्मू से लबग दो घंटे लगते सत्तर असी किलो मेटर दूरे वैश्ट कट्रा वहां से फिर चड़ाई शुरू होती है उसके फिर तीस किलो मेटर जबाव आगे जाएंगे थोड़ा सा और शिब मंदिर कश्मीर जो है नकश्मीर एक सेंटर अफ लेंडिंग हुआ करता था ठीक है न अधी शंकराचारर और रिशीक श्यप के नाम पे विसे तो तो आप यह समझें कि बहुत कुछ जो है वहां पे है और सेंटर अफ लेंगे प्याव बहुत सब्सक्र मंदिर करेंगे तो यह हिसाब किताब है अब 1947 के बाद अभी जो मॉडरन कश्मीर की रही हो बहुत अच्छी नहीं रही है पाकिस्तान एक ऐसा देश है जो आतंकवाद से पीड़त है बुरी तरीके से वहां पे खुद लोग टूड़ जाएगा पाकिस्तान चार हिस्सों में बढ़ आएगा आप मानके चलिए बहुत आतंकवादी वहां खुद हमले हो रहे हैं कभी पाकिस्तान ऑक्रिपाइट कश्मीर में आपने देखा कि भयानक प्रोटेस्ट हुए लोग उठ खड़े हुए यहां पे बलोचिस्तान में आप देख रहे हो खाइबर पक्तूनवा में तो जैसे ही उस मोड पे आए एक आतंकवादी उपर से गोली चला रहा था एक सामने आया उसने गोली मारी ड्राइवर को गोली लग गई ड्राइवर को फ्रेंट से गोली लगी शीशा चटका और बस खाई में जागी ली तावर तोड गोली है चलाई दो साल के बच्चे की मौत हो गई है इसमें और इसमें नौ यात्री मर गए हैं एक तालिस घायल है ठीक है रेजिस्टेंस फोर्स लशकरे टाइबा कह रहा है कि हमने यह रिन्यू किया है यह जो नई इंसरजेंसी है अभी मैं इंडियन एक्स्प्रिस का एक आर्टिकल पढ़ रहा था तो उसमें जो नई एडिटोरियर पढ़ रहा था उसमें यह जो नई इंसरजेंसी है इसका अब एक जनम हुआ है ठीक है तो आप शद्धालों पे हमला हुआ है शद्धालों पे पहले भी होता रहा है हाला कि हमने हमेशा रिस्पेक्ट की है ठीक है ना लेकिन यहां पे आतंकवादी जो है वो शद्धालों पे हमला कर रहे है ठीक है तो आप इस समझ सकते हो अब बात यह है कि जब शद्धालों पे हमला हुआ तो चुप तो बैठेंगे नहीं लेकिन फिर भी बहुत लोग चोपी है इस पे क्या ही बोला जाए तो यह क्या दिखा रहा है कि पाकिस्तान महौल है न वो शायद कश्मीर कभी नहीं देखा पैसे आ खूप सारे कश्मीर में कश्मीर डेवलप हो रहा है कश्मीर अब एक लंबा पीस हमको देखने को मिला है और मैंने आपको बताया था जब पत्थर बाजी होती थी बुरहान वानी का समय मैंने आपको बताया था कि अगर आप कश्मीर के युवाओं को नौकरी दे दो हलाकि अभी भी प्रॉब्लम से मैं वो नहीं कह रहा हूं लेकिन हाँ अगर वहां पर पैसे दोगे डेवलप्मेंट दोगे तो यह को देखने को मिला है तो अब यह लोग छट पटा रहे हैं क्या करें क्या ना करें आर्मी मारेगी घर में घुशके मारने ना बाई क्या ही दिक्कत है पाकिस्तान के घर में आप रुकिए बस थोड़ा वक्त दीजे हाफिस सहीद गए है ना हमला हुआ था पेशावर में डर के मारे निकलता नहीं है तक्रीरिया दिखती है हाफिस सहीद की मस्ज़िद जा रहे तो उड़ा दिया था बचे गए वर ना उड़ा दिये जाते ठीक है तो वही है कि यह जो कायरता है ना कि आप शद्धालों पर हमला करें यह कहीं नहीं और अभी 72 घंटे के अंदर तीसरा अटाक हुआ है दोस्तों आर्मी आउटपोस्ट डोडा में अटाक हुआ है और यह चि लोग जो आप हमारे खिलाफ हो गए हैं यहां पर जितने लोग हैं जितने कश्मीरियों सबको एक जूट होना पड़ेगा सबको साथ में आना पड़ेगा और साथ में प्रोटेस्ट करना पड़ेगा यह बिल्कुल सही बात है और यहां आप समझे कि उनको आतनकवादी को आए कि यहां से जो है वो हो नहीं रहाई है तो अब उन लोगों को पर हमला करो उन लोगों को टार्गेट करो जो कि वल्नरेबल है ताकि दहशत फैलाई जाए तो जैपूर से टूरिस्ट आरे तो उनको मार दिया आपने देखा अभी है ना पिछले दो सालों से कभी सबज का डिस्ट्रिक्ट है वहां पा कीके नहीं राश्ट्री राइफल्स के वपर गोली चलाई है हाला कि अभी कोई हता हत नहीं हुआ है कोई क्याजियूलिटी नहीं हुए लेकिनho 때ellschaft an एंकाउंटर जा रही है यह एडीजी ने हमको बताया है तो जॉइंट ऑपरेशन पुलिस और पहला मिलिटरी फोर्स कर रही है इलिमिनेट कर देंगे यह बचेंगे थोड़ी नहीं मर खतम कर देंगे ठीक है आये हो बहुत बड़े एके 47 लेकर मार दिये जाओगे खुदी समझना चाहिए कि यह लोग तुमको यूस करते हैं अजमल कसाब को पूरा गरीब आदमी उसको आतंकवादी बना दिया वो महरा बन गे आतंकवादी क्योंकि पाकिस्तान में कुछ और तो है नहीं करने के लिए पकड़ो ब्रेन वाश शेयर करने आए तो अब यह जो रियाइसी डिस्ट्रिक्ट में हुआ है ठीक है उसी के रिस्पॉंस में अच्छा एक और यहां पे कठवा में भी कठवा में जो गाओं है साइधा विलेज वहां पर भी यह वहां पर क्या हुआ कि दो आतंकवादी जो है वह घर में घुसे घर में घुसे बोले कि हमको पानी चाहिए पानी पीने के लिए गुसे लेकिन भाई आतंकवादी थे तो भाग गए यहां पर जो घर के लोग थे वह भागे उन्होंने ओपन फायर ओपन कर दिया तो वहां पर भी जो है यह सारी चीज़े हमको देखने को मिली है तो आप य अगली तो आतंकवाद खतम हुआ है लेकिन यहां पे अब स्ट्राटेजी एक है कि भाई जो भी मिले मारो सिक्यूरिटी फोर्से जो है वो डेफिनेटली इस पर काम कर रही है एलिमिनेट कर देंगे नो डाउट ठीक है खतम कर देंगी वह लेकिन मैं फिर से बोलूँगा क पारें कि इसेंस करवाने जाने चाहिए तीस सप्टेंबर का विट मत करिए मैं सरकार से विंती करूँगा कि आप इससे पहले पहले करवाई क यह बहुत जरूरी देंगे अध्याम यह नई दिशां देंगे कश्मीर को एक नई जान फूग देंगे और जाता शांदार हो जाएगा तो आप सुप्रीम कोट का वेट मत करिए उन्होंने बोला 30 सितंबर आप अभी इसी वक्त कर वाई यह जितनी जल्दी हो सके लिक्शन कर वाईए ठीक है तीन मैंने बच्छे लकिनकर यह अगस्त को जाए तो बहुत ही ठीक रहेगा है जुलाई तक भी ऻुजाए तो इसका बेट मत करिे जब यह इलॉक्शन हो जाएंगे तो चीजह बेटर होगी है ना तो बहुत दुखाद है मैं इसमें दो तीन लेचर और करूँगा ठीक है आपको बताओं एक तो और आई जोन रियाइसी पर करूँगा मैं देखते दिए स्टेडी ग्लोस थैंक यू सो मुच और ट्राइम अफियर्स को सब्सक्राइब करें आज मैं बहु करेंज मैं देञे डर टाफंब करें़ दिए मैं आट चरूगा मैं नाम है यू माया झानों कपके लिवसादान से घिमार तो Wesंभ सब्सक्राइब नहीं सब्सक्तूशओार।